अगर आप नागपूर से हो या नागपूर के बाहर से हो अगर आपने नागपूर का विक्की भाई का पोहा तर्जी पोहा नहीं खाया तो आपने समझो पोहे का टेंगे पाई विक्की भाई का पोहा ये नागपूर में कस्तुर्चन पार्क में एक आकर्शंक का केंद्र है ये यूट्यूब पे सबसे ज़्यादा सर्च करने वाले नागपूरी पोहे में से एक है विक्की भाई पोहे वाले की शौप नागपूर में 35 साल से भी ज़्यादा पुरानी है और यहां का टेस्ट नागपूर या अन्य जगह के टेस्टी पोहे से अलग है ये बहुत टेस्टी है तो आईए आप भी जरूर ये पोहे ट्राइ कीजे आपको बहुत मज़ा आएग विक्की भाई के पास समोसा और समोसा की उपर डालके पोहा समोसा पोहा भी काफी फेमस है ये बहुत यूनिक चीज आपको यहां खाने मिलेगे यहां पर पोहे के साथ साथ यहां पर जो ग्रेवी बनती है वो इतनी टेस्टी है कि आपको पोहे के साथ साथ उसे बार-बार खाने की इच्छा होगी दोस्तो अगर आपको ऐसे नागपूर के स्पेशल स्क्रीट पूर के वीडियो अच्छे लगते हो तो आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए साथ ही साथ बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिए क्योंकि जब भी हम कोई वीडियो पोश्ट करेंगे तो आपको पता चली जाएगा फ्रेंड्स ये वीडियो को आप आखिर तक देखिए वीडियो काफे इंट्रेस्टिंग है आपको बहुत मज़ा आने वाला है कि दोस्तों अगर आपके फ्रेंड्स सरकल में ऐसा कोई फ्रेंड्स होगा जिसे पोहा काफी पसंद होगा है उसे ये वीडियो जरूर टैक कीजिए शेर कीजिए सोगा है कि मैं अठाई य्जूर कब से आपके कालयों ज़ुक शिर्टी अपने खुरा के खुलान है तोस्तों पतालीकम आपको जबाता तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजे साथ ही साथ बेर आइकॉन भी प्रेस कीजे ताकि जब भी हम कोई नापूर के अच्छे अच्छे वीडियो पोस्ट करेंगे उसकी जानकारी आपको सबसे पहले पता चलेगे थैंक्यों दोस्तों कीप वाचिंग मैं चैनल फ्रेंड्स जब हम यहां वीडियो शूट करने आए थे तब यहां दिलसे फुडी ओफिशियल यूटूब चैनल की टीम भी शूटिंग के लिए आई थी उसके साथ मिलके उनके साथ फोटो शूट करके हमें बहुत अच्छा लगा थैंक्यों दिलसे फुडी